नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम विज्ञान से संबंधित कुछ प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो जिन प्रश्नों की हम यहाँ बात करेंगे, चलिए उनको देख लेते हैं। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला प्रश्न है कि रेशम का कीड़ा अपने जीवन चक्र के किस चरण में वाणिज्यिक तंतु पैदा करता है। ठीक है, तो जो रेशम का कीड़ा होता है वह अपने जीवन के किस चक्र में वो जो है कि जो तंतु पैदा करता है जिसका कि वाणिज्यिक उपयोग होता है, इसलिए इसको वाणिज्यिक तंतु कहा गया है। ये किस जीवन के किस स्टेज में यानी किस चक्र पर यह प्रयोग, किस चरण में यह तंतु जो होता है वह पैदा करता है, ये हमें बताना है। ऑप्शन ए अंडा यानी एग स्टेज में, ऑप्शन बी डिम्भक यानी लार्वा स्टेज में, ऑप्शन सी कोशित यानी प्यूपा स्टेज में, और ऑप्शन डी पूर्ण कीट यानी कि इमेजो के रूप में। इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी कोशित प्यूपा। ठीक है, तो जब वह जीवन चक्र की प्यूपा स्टेज में होता है तब वह वाणिज्यिक तंतु क्या होता है, पैदा करता है। आगे बढ़ेंगे कि रेशम का कीड़ा कोशित यानी प्यूपा अवस्था में वाणिज्यिक तंतु उत्पन्न करता है। जब लार्वा चक्र के बाद तैयार प्यूपा जो है बचाव हेतु यह अपनी लार ग्रंथियों द्वारा स्रावित पदार्थ से खोल या जिसको कोया बोलते हैं या कोकून के नाम से जानते हैं तैयार करता है, जिससे रेशम की प्राप्ति की जाती है और रेशम का उपयोग वस्त्र उद्योग में किया जाता है। ठीक है, तो जो रेशम का कीड़ा है जब वह लार्वा चक्र के बाद प्यूपा बनता है तो अपनी सुरक्षा के लिए अपने चारों ओर लार ग्रंथियों से एक स्रावित पदार्थ से खोल टाइप का बना लेता है। इसे खोल कहते हैं या कोया कहते हैं या कोकून कहते हैं। ठीक है, और इसी कोकून से ही क्या होती है, रेशम प्राप्त की जाती है। आगे बढ़ेंगे कि रेशम कीट किस पेड़ की पत्तियों पर पनपता है। ठीक है, ऑप्शन ए रीठे की पत्तियां, ऑप्शन बी बेड़ू की पत्तियां, ऑप्शन सी आड़ की पत्तियां और ऑप्शन डी सहतूत की पत्तियां। तो इसका जो सही आंसर है वह है सहतूत की पत्तियां। तो जो रेशम का कीट होता है यह सहतूत की पत्तियों पर पत्तियों पर पनपता है। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सी औषधीय फसल है। ऑप्शन ए गन्ना, ऑप्शन बी घृतकुमारी, ऑप्शन सी कपास और ऑप्शन डी महुआ। तो इसका जो सही आंसर है वह है घृतकुमारी। ठीक है, तो घृतकुमारी जो है वह औषधीय फसल है। आगे बढ़ेंगे कि घृतकुमारी जिसको कि हम एलोवेरा के नाम से जानते हैं, यह एक औषधीय पौधा है। गन्ना तथा कपास जो है वह नकदी फसलें हैं और महुआ है एक उष्णकटिबंधीय वृक्ष जो भारत के मैदानी क्षेत्रों में पाया जाता है, यानी उत्तर भारत में पाया जाता है, और इसके फल से तेल तथा इसके फूल से शराब बनाई जाती है।
अगला प्रश्न है कि कोनेन जो कि मलेरिया के लिए एक प्रमुख औषधि है वह प्राप्त होती है। ऑप्शन ए आवृत बीजी पादप से, ऑप्शन बी बैक्टीरिया से, ऑप्शन सी ईस्ट से और ऑप्शन डी शैवाल से। तो इसका जो सही आंसर है वह है आवृत बीजी पादप से। ठीक है, जो कुनैन है जो कि मलेरिया के लिए उपयुक्त एक प्रमुख औषधि है, तो यह एक आवृत बीजी पादप से प्राप्त होती है और जो कुनैन है यह मलेरिया के उपचार के लिए एक प्रमुख औषधि है। इसे सिनकोना नामक पौधे की छाल से प्राप्त किया जाता है और यह पौधा एक आवृत बीजी पादप है, यानी जो सिनकोना का पौधा है वह आवृत बीजी पादप है। और कुनैन एक प्राकृतिक श्वेत क्रिस्टलीय एल्कलॉइड है जिसका स्वाद होता है तीखा और इसका उपयोग जोड़ों के दर्द, प्रियान से उत्पन्न रोगों में भी किया जाता है। आगे बढ़ेंगे कि निम्न में से किस समूह के जीवों का डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने में महत्व है। ठीक है, तो डूबने से हुई मृत्यु का अगर पता लगाना है तो किन समूह के जीवों का महत्व है? Option A lichen, option B protozoa, option C cyano जीवाणु और ऑप्शन डी डायटम। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी डायटम। आगे बढ़ेंगे कि सहतूत का फल क्या है। ठीक है, हमें बताना है जो सहतूत है इसका फल क्या है। Option A sorosis, option B syconus, option D समाग और ऑप्शन डी नट। तो इसका जो सही आंसर है वह है सोरोसिस। ठीक है, तो जो सहतूत होता है इसका जो फल है वह है सोरोसिस। आगे बढ़ेंगे कि सहतूत का फल सोरोसिस कहलाता है। यह एक प्रकार का बहु या मिश्रित फल है और अनानास और कटहल के फल भी सोरोसिस कहलाते हैं। आगे बढ़ेंगे कि निम्न रेशों में से कौन पौधे के तने का उत्पाद नहीं है। ठीक है, हमें बताना है कि जो नीचे दिए गए हैं उसमें से कौन सा ऐसा है जो कि पौधे के तने से प्राप्त नहीं होता है। Option A sun, option B पटसन, ऑप्शन सी जूट और ऑप्शन डी कपास। तो इसका जो सही आंसर है वह है कपास, यानी जो कपास होता है वह फूल से पैदा होता है, जबकि सन, पटसन और जूट ये तीनों क्या है, यह तने से प्राप्त होते हैं। आगे बढ़ेंगे कि सन, पटसन तथा जूट के तनों की रेटिंग से रेशा प्राप्त किया जाता है, जबकि कपास को फलों से, फलों में स्थित बीज के बीजावरण से लगी रेशों से प्राप्त करते हैं। ठीक है, तो जो सन, पटसन और जूट है इन तीनों को तनों से, जबकि कपास को है जो बीज होते हैं बीज के जो बीजावरण में लगे रेशों से इसको प्राप्त किया जाता है। आगे बढ़ेंगे कि लेग हीमोग्लोबिन पाई जाती है। ऑप्शन ए मानव रुधिर में, ऑप्शन बी खरगोश रुधिर में, ऑप्शन सी लेग्यूम मूल ग्रंथियों में और ऑप्शन डी मुर्गे के रुधिर में। तो इसका जो सही आंसर है वह लेग्यूम मूल ग्रंथियों में। ठीक है, तो लेग हीमोग्लोबिन जो है वह लेग्यूम मूल ग्रंथियों में पाई जाती है।
आगे बढ़ेंगे कि लेग हीमोग्लोबिन लेगुमिनोसी या फैबेसी कुल के पौधों जैसे कि सोयाबीन आदि की मूल ग्रंथियों में पाई जाती है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा मानव निर्मित धान्य है जो प्रकृति में नहीं पाया जाता? ठीक है, मानव निर्मित धान्य है लेकिन यह प्रकृति में नहीं पाया जाता है। ऑप्शन ए बौना गेहूं, ऑप्शन बी संकर मक्का, ऑप्शन सी ट्रिटिकेल और ऑप्शन डी सोयाबीन। तो इसका जो सही आंसर है वह है ट्रिटिकेल। ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। आगे बढ़ेंगे कि ट्रिटिकेल जो है वह मानव निर्मित अनाज या धान है जो कि प्रकृति में नहीं पाया जाता है। वैज्ञानिकों ने इस संकर पौधे को प्रयोगशाला में गेहूं तथा राई को परस्पर संकरण करा के तैयार किया है। ठीक है, इस संकरण में गेहूं के मादा तथा राई के नर भाग परागकण का प्रयोग किया जाता है और इसका अनाज मूलतः स्वीडन, स्कॉटलैंड द्वारा उत्पन्न किया गया है और इसको मुख्यतः पशुओं के चारे के लिए उगाया जाता है। इससे रोटी अच्छी नहीं बनती। अगला प्रश्न है कि स्पंजी टिश्यू यानी स्पंजी ऊतक एक ऐसी गंभीर समस्या है जिसके कारण आम की जिस प्रजाति का निर्यात कुप्रभावित हो रहा है वह है। ठीक है, एक स्पंजी टिश्यू है, इसके कारण एक आम की खास प्रजाति का नुकसान हो रहा है, वो हमें बताना है कि कौन है। Option A Alphonso, option B Dasheri, option C Neelam और ऑप्शन डी लंगड़ा। तो इसका जो सही आंसर है वह है अल्फांसो, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका सही है। तो स्पंजी टिश्यू एक ऐसा विकार है जो फलों मुख्यतः अल्फांसो आम की गुणवत्ता को कुप्रभावित करता है और इस विकार के कारण आम कच्चे तथा अम्लीय रह जाते हैं। Thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।